स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों आज मैं जिस टॉपिक के साथ आपके लिए हाजिर हुआ हूं उस टॉपिक का नाम है, क्या अब कुत्ते भी लगा पाएंगे कोरोना संक्रमण का पता? कुत्ते भी लगा पाएंगे कोरोना संक्रमण और कोरोना संक्रमित व्यक्तियों का पता अब कुत्तों के द्वारा लगाया जा, जाएगा। जी हां, आपने सही सुना। ब्रिटेन में हुए एक नए रिसर्च के अनुसार ऐसा बताया जा रहा है कि coronavirus से संक्रमित व्यक्तियों के शरीर से एक विशेष प्रकार की गंध निकलती है, एक विशेष प्रकार की स्मेल निकलती है और इस स्मेल को जो प्रशिक्षित कुत्ते होंगे, जो प्रशिक्षित किए जाएंगे कुत्ते, उन कुत्तों, वो DOGS क्या करेंगे, इन स्मेल को डिटेक्ट कर लेंगे, इसको सूंघ कर पता लगा पाएंगे कि हाँ इन्हें कोरोना है और इन्हें नहीं है। तो इस रिसर्च को करने वाले जो संस्थान है वो है London School of Hygiene and Tropical Medicine ने मिल ने मेडिकल डिटेक्शन DOGS और दरहम यूनिवर्सिटी जो कि इंग्लैंड में है, इसके साथ मिलकर इस रिसर्च को क्या किया है, परफॉर्म किया है। और उसके अनुसार ऐसा कहा गया है कि कुत्ते अब coronavirus से संक्रमित व्यक्तियों का पता लगा पाएंगे। और उन्होंने कहा है कि ये जो रिजल्ट दे रहे हैं, ये जो कुत्ते रिजल्ट दे रहे हैं, 94% से ज़्यादा एक्यूरेसी के साथ ये रिजल्ट दे रहे हैं। coronavirus से संक्रमित व्यक्तियों को सूंघ कर ये पता लगा लेते हैं। और वो जो नए नए वेरिएंट्स आ रहे हैं कोरोना के, आपने सुना होगा कि अभी भारत में जो नया सेकेंड वेव आया था जिसका नाम था B one six one seven one, B one six one seven two, जो नया वेरिएंट था covid-19 का सेकेंड वेव था, तो इन नए अलग-अलग वेरिएंट्स को, अलग-अलग स्ट्रेन को, जैसे कि सुना होगा सिंगापुर वेरिएंट, सिंगापुर के बारे में है ना, उसके बाद ब्रिटेन का अलग वेरिएंट, तो अमेरिका में पाया गया अलग वेरिएंट, कैलिफोर्निया का अलग वेरिएंट, साउथ अफ्रीका का अलग वेरिएंट, तो इन नए नए वेरिएंट्स में अंतर करने में भी ये कुत्ते क्या हैं, सक्षम हैं। तो ये बहुत ही बड़ी उपलब्धि है दोस्तों इस क्षेत्र में। अब इन कुत्तों को जो ट्रेंड किया गया है किसके द्वारा किया गया, तो ट्रेंड किया गया इनको मेडिकल डिटेक्शन डॉग के द्वारा। हमने पहले भी बताया कि ये इनके साथ मिलकर इन्होंने परफॉर्म किया है। तो मेडिकल डिटेक्शन डॉग के द्वारा, DOGS के द्वारा इन कुत्तों को ट्रेंड किया गया। और इस कुत्तों को ट्रेंड करने के लिए coronavirus से संक्रमित व्यक्तियों के स्मेल को क्या किया, कलेक्ट किया गया और उनको, इन कुत्तों को हफ्तों तक, बहुत ही दिनों तक इनको उनके साथ प्रशिक्षित किया गया, ट्रेंड किया गया। उसके बाद उन कुत्तों को क्या किया गया, एल एस एच एम भेज दिया गया। यहां पर London School of Hygiene and Tropical Medicine में भेज दिया गया। वहां पर इनके टीम के द्वारा लगभग सैंतीस सौ अंठावन लोगों के सैंपल को कलेक्ट किया गया, जिसमें से टेस्ट के लिए 325 पॉजिटिव केस लिए गए और 675 निगेटिव सैंपल लिए गए। ठीक है, अब उन कुत्तों के सामने इन सैंपल्स को एक स्टैंड सिस्टम में इस तरह से क्या किया गया, इन स्टैंड्स में इन सैंपल्स को रख दिया गया। ऐसे करके इन स्टैंड्स में इन सैंपल्स को रख दिया गया और उन कुत्तों को छोड़ दिया गया। अब क्या किया, ये जब कुत्ते गए तो जिस, जिस स्टैंड में क्या था, covid-19 यानी कि कोविड पॉजिटिव वाला सैंपल था, ठीक है, coronavirus से संक्रमित पॉजिटिव वाला सैंपल था, वो कुत्ते उसको तो सूंघ रहे थे, लेकिन जिसमें क्या था, नेगेटिव वाला सैंपल था, उसको छोड़कर वो आगे बढ़ जा रहे थे। फिर जिसमें सैंपल था पॉजिटिव वाला, उसको सूंघ रहे थे, उसको स्मेल कर रहे थे, लेकिन आगे बढ़ जा रहे थे जिसमें नहीं था। तो इससे पता चला कि ये जो प्रशिक्षित डॉग हैं वो क्या कर रहे हैं, इनके अद्भुत सूंघने की अद्भुत क्षमता का यूज करके हम coronavirus से संक्रमित व्यक्तियों और कोविड पॉजिटिव केस को क्या कर सकते हैं, डिटेक्ट कर सकते हैं। जो मेडिकल डिटेक्शन DOGS की जो हेड डॉक्टर हैं उनका नाम है डॉक्टर क्लेयर गेस्ट, ठीक है, डॉक्टर क्लेयर गेस्ट ये क्या है, यहाँ की हेड है। और इनके अनुसार इन्होंने बताया कि जो DOGS होते हैं, ठीक है, जो DOGS होते हैं वो सबसे विश्वसनीय बायो सेंसर्स होते हैं। जो DOGS होते हैं वो सबसे ट्रस्टेड बायो सेंसर्स होते हैं जो किसी भी रोग के, किसी भी मानव रोग के स्मेल को पता करने में सक्षम होते हैं। इनके सूंघने की अद्भुत क्षमता को यूज करके हम coronavirus से संक्रमित व्यक्तियों और उनके सैंपल को भी जांच सकते हैं। इस ट्रायल में कितने कुत्तों को साथ लिया गया था? तो इस ट्रायल में छह कुत्तों को पार्टिसिपेट कराया गया था। इनका नाम है Norman, Digby, Storm, Star, Acer, Jasper, ठीक है, इनको लिया गया। अब इन कुत्तों के द्वारा ये जो प्रशिक्षित कुत्ते होंगे, इससे किसके क्या फायदे होंगे? तो दोस्तों जैसे कि एयरपोर्ट्स पर, एयरपोर्ट्स पर जो बाहर से लोग आते हैं वो क्या करते हैं, अपना फेक भी covid-19 वाला, covid-19 वाला सर्टिफिकेट बनवा के लेकर आ जाते हैं। अब वो दिखाकर बाहर तो निकल जाएंगे, लेकिन अगर उसमें कोविड का स्ट्रेन रहा बाहर से जो लेकर आए हैं तो क्या होगा, वो क्या करेगा, वो स्प्रेड कर देगा बाहर आकर। अब स्प्रेड कर दिया, चूंकि वो, वो सर्टिफिकेट लेकर आया था तो देख के स्प्रेड कर दिया, लेकिन ये कुत्ते क्या करेंगे, इन लोगों को जो कि फेक सर्टिफिकेट लेकर आए हैं, लेकिन ये कुत्ते जो होंगे इसके स्मेल को पकड़ लेंगे। अब ये कुत्ते जब स्मेल को पकड़ लेंगे तो इसमें उन लोगों को क्या किया जाएगा, अलग कर दिया जाएगा। कुत्तों के द्वारा इन्हें सुंघाया जाएगा और उनके बैग्स को और उनको क्या किया जाएगा, सुंघाया जाएगा और ये सूंघ कर उन लोगों को अलग कर दिया जाएगा। फिर उनका पीसीआर टेस्ट किया जाएगा। अगर वो कोविड टेस्ट में पॉजिटिव पाए जाते हैं तो क्या होगा, इससे स्प्रेड जो होगा coronavirus का संक्रमण का खतरा कम हो जाएगा। ये, ये बात होगी। फिर उसके बाद कोरोना संक्रमण का जो टेस्ट है, जो टेस्ट है कोविड टेस्ट, उसके में भी दोगुना इजाफा देखने को इससे मिलेगा। इससे क्या होगा, दोगुना इजाफा देखने को मिलेगा। इसके तहत रैपिड स्क्रीन टेस्ट स्ट्रेटेजी अपनाया जाएगा। जैसे कि जो एयरपोर्ट्स पर 30 मिनट में लगभग 300 यात्रियों को ये प्रशिक्षित कुत्ते, दो कुत्ते, दो, मात्र दो कुत्ते 300 यात्रियों को, मात्र दो कुत्ते जो प्रशिक्षित कुत्ते होंगे 300 यात्रियों को 300 यात्रियों को 30 मिनट में स्क्रीन कर पाएंगे। अब जिस लोगों को इस, ये स्क्रीन करके मतलब पहचान पाएंगे, उन्हें क्या किया जाएगा, उनका पीसीआर टेस्ट केवल उन्हीं का किया जाएगा, बाद बाकी सबको छोड़ दिया जाएगा। इससे टाइम में भी कमी होगा और संक्रमण का खतरा भी कम होगा, इससे रोग संक्रमण का भी खतरा बहुत कम हो जाएगा। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी बात है कि कुत्ते अब सूंघ कर कोरोना संक्रमित व्यक्तियों को बाहर निकाल देंगे, कोरोना पॉजिटिव व्यक्तियों को कोरोना पॉजिटिव टेस्ट में ये क्या करेंगे, बहुत ही अहम रोल प्ले करेंगे। उसके बाद प्रोफेसर लोगन, जो कि जो कि वो जो L M T S H के क्या है मेन डिजीज कंट्रोल के जो डिपार्टमेंट के जो main professor, main department head of department है प्रोफेसर लोगन, उन्होंने कहा कि ये जो कुत्ते हैं केवल कोरोना को ही डिटेक्ट नहीं करेंगे, अन्य महामारी जो अन्य महामारी भी होंगे उनको भी निपटाने में ये बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। तो ये रहा हमारा आज का सेगमेंट जिसमें कि हमने बात किया कि जो प्रशिक्षित कुत्ते होंगे वो अब कोरोना संक्रमित व्यक्तियों के जांच के लिए काम आएंगे। ठीक है, तो हम लोग इसके बारे में चर्चा किए। आपके, आपको अगर ये इंफॉर्मेशन अच्छा लगा है तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना जरूर, बेल आइकन को दबाना ना भूलें। इससे क्या होगा कि ऐसे ही यूजफुल वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे सबसे पहले। हमारे चैनल पर सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए कोर्स लॉन्च किया जा रहा है और अभी चल भी जा चल भी रहा है। लेकिन अगर आप लोगों का प्यार और सपोर्ट हमें मिलता रहा तो हमारे चैनल पर हमारे टीम के द्वारा बहुत ही उम्दा गुणवत्ता का कंटेंट आप लोगों के लिए हम मेहनत करके हम आपके सामने प्रे-, प्रेजेंट करेंगे। ठीक है, आपका प्यार हमें मिलता रहा तो हम लोग आपके लिए काम करते रहेंगे जी जान से। ठीक है, तो मिलते हैं अगले क्लास में ऐसे ही बहुत ही यूजफुल Videos के साथ। आप हमारे साथ बने रहिए और ऐसे ही इंफॉर्मेशनल Videos के लिए, अ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और यहाँ पर GK GS technical non technical का भी प्रिपरेशन कराया जाएगा, तो आप हमारे चैनल को शेयर करना भी ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, अगले नेक्स्ट सेशन में किसी अन्य इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें।